जी नमस्कार, मैं आनंद कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Unnati Academy में। और सामना करते हैं एक Physics के लाइट चैप्टर के क्वेश्चन से, जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि आपको किस प्रकार से अगर Physics का कोई भी numerical रहे तो किस प्रकार से आपको अटेम्प्ट करना है, किस प्रकार से आपको बताना है। देखो, अगर इस सवाल को हम देखते हैं तो सवाल के अंदर स्पष्ट रूप से बहुत सारी चीज़ें आपको बताई गई है। बहुत सारी चीज़ें क्या बताई गई है, आप क्वेश्चन देख के आंसर बता सक बता सकते हो। कैसे बोला गया है कि 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले, फोकस दूरी कितना है, 20 सेंटीमीटर है आपका। इस 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले एक अवतल दर्पण के सामने एक वस्तु 10 सेंटीमीटर पे रखी गई है। It means कि मेरा अगर ये कौन सी है, एक अवतल दर्पण है। चलो अवतल दर्पण जब यहाँ पे हम बना लेते हैं तो इस अवतल दर्पण पे हम जानते हैं कि हमारा कौन सी है, यहाँ पे ये मुख्य अक्ष है। अब जब ये मुख्य अक्ष है तो यहाँ पे हमारा कौन सी है, प्रिंसिपल एक्सिस है, और इसके जो होते हैं फोकस होते हैं और एक सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है। इसमें क्या बताया गया है कि 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाली, यानी 20 सेंटीमीटर आपका फोकस दूरी कितना दिया हुआ है, 20 सेंटीमीटर दिया हुआ है। और क्या बोला गया है कि अवतल दर्पण के सामने एक 10 सेंटीमीटर पे क्या रखा हुआ है, आपका वस्तु रखा गया है, यानी कहीं ना कहीं यहाँ पे 10 सेंटीमीटर पे आपका क्या रखा गया है, वस्तु रखा गया है। क्वेश्चन में ये हमको गिवन है, हमें प्रतिबिंब का स्थान तथा उसका प्राकृतिक नेचर पूछा गया कि प्रतिबिंब का पोजीशन बताइए और स्थान बताइए। प्रतिबिंब का स्थान का मतलब भी बताइए आप। यहाँ पे हमें भी के बारे में बताया जा रहा है और प्राकृतिक उसके नेचर के बारे में दिया गया है, जबकि यू हमें यहाँ पे गिवन है और एफ जो है हमें यहाँ पे गिवन है। सबसे पहली बात, क्वेश्चन अगर पढ़े तो क्वेश्चन से एगो बात तुम पूछो, क्वेश्चन से ये पूछो कि क्वेश्चन का औकात क्या है। जब इस क्वेश्चन के औकात के बारे में हम पूछते हैं तो क्वेश्चन कहता है कि देख भाई, 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी है, 10 सेंटीमीटर पे कौन सी रखा गया है, एक हमें ऑब्जेक्ट को रख दिया गया है। अब जब इस चीज़ को देखें तो हमें छः गो रूल हमें पता है अवतल दर्पण के बारे में। वही अगर हम इन्फिनिटी पे रखते हैं तो फोकस पे बनता है, वो सब रूल को जब हम याद करते हैं तो एक रूल उसके अंदर ये होता है, एक केस, जिस केस में फोकस और हमें पोल के बीच में अगर प्रतिबिंब रहा तो उसका image कैसे बनता है। तो देखिए ये आंसर अब मिल चुका है। आंसर मिला है जब उस चीज़ को केस को याद करोगे तुम, तो केस को याद करने पे केस तुमको बताएगा कि देख भाई, जब फोकस और पोल के बीच में हम क्या रखते हैं, image इस ऑब्जेक्ट को रखते हैं, तो इसका प्रतिबिंब कहीं ना कहीं हमें कहाँ बनता है, ऑब्जेक्ट से पीछा बनता है। ये चीज़ तो आपको याद आ ही जाना चाहिए। जब ये चीज़ अगर याद आ गया तो it means कि आपके लिए अब ये आसान हो चुका है। आपके लिए अब ये क्या हो चुका है, आसान, कि आपका ऑब्जेक्ट image जो बनेगा वो कहाँ बनेगा, दर्पण के पीछे, इस पीछे में, दर्पण के पीछे में बनेगा। अब जब हमें दर्पण के पीछे में बनेगा तो हमें एक चीज़ यहाँ पे क्लैरिटी आ गया कि दर्पण के पीछे में हमको क्या बना है, यहाँ पे आ, image बनेगा। अब एगो और बात, ये image जो आपका बनता है वो सीधा बनता है कि उल्टा बनता है, तो ये केस बताया जाता है कि आपका जो image बनता है वो सीधा बनता है। ये भी आपको ये बताता है कि जितना ऑब्जेक्ट का साइज रहेगा उससे कहीं ना कहीं ये बड़ा बनता है। ये सारा चीज़ हमको क्वेश्चन से ही समझ में आ जाना चाहिए और यहीं पे आंसर ख़त्म। अब जब इसको हम बनाते हैं तो कुछ नहीं, फार्मूला हम यूज करते हैं, कौन चीज़, one by F equal to one upon V plus one upon U, one upon F. तो नुनू देख बाबू कि वन अपॉन एफ जो है वो एफ हमको देल है यहाँ पे कितना, तो बीस। अब बीस तो कौन चीज़, माइनस बीस, क्योंकि अवतल दर्पण और अवतल दर्पण के हम इधर तुमको ट्रिक बता चुके हैं पहले वीडियो सब में कि फोकस भी निगेटिव, भी भी निगेटिव, you भी, सारा कुछ क्या हो जाता है इसमें निगेटिव होता है। लेकिन अगर हम देखेंगे तो फोकस यहाँ पे कौन सी है, वन बट्टे माइनस बीस, हमें वन बट्टे भी जो है वो निकालना है और वन बट्टे यू जो है वो दिया हुआ, वो कितना दिया हुआ है तो दस दिया हुआ है और माइनस दस हमको लेना है, क्योंकि प्रकार ऑब्जेक्ट जिधर इधर जो है ऑब्जेक्ट और लाइट दोनों इधर ही पड़ रहा है अब दर्पण के पीछे। तो जब इसका हम बात करते हैं अब, तो जब इसको हम सॉल्व करते हैं तो सबसे बड़ा दिक्कत हम लोग के स्टूडेंट में होता क्या है कि उसको numerical सॉल्व करते हुए मैथ का कैलकुलेशन आता ही नहीं है। अब मैथ के कैलकुलेशन के लिए कोई टीचर आपका कुछ भी नहीं कर सकता है। अब जैसे कि यहाँ पर कैसे, तो माइनस और प्लस, तो प्लस माइनस माइनस होता है, जब इसको इधर लेके जाएंगे तो प्लस होगा, तो वन बटे बीस अब प्लस वन बटे दस, एक बटे भी हम निकालते हैं तो देखिए ये दोनों को गुना कीजिए तो कितना हो जाएगा, दो सौ हो जाएगा। अब दो सौ हो जाएगा तो बीस दे दो सौ यहाँ पर दस हो जाता है और दस को इधर से करेंगे तो यहाँ पे प्लस बीस होता है। अब जब इसको कैलकुलेशन करते हैं तो हमारे पास दस बटे दो सौ आ गया, it means कटने के बाद कितना आ गया, वन बटे भी आ गया मेरा वन बटे बीस। तो भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कितना है, बीस का है, तो यानी दूरी भी जो है वो बीस निकला। अब भी जो हमको बीस निकला तो प्लस में निकला कि माइनस में निकला, प्लस में। अब प्लस की कहता है, प्लस ही कहता है कि दर्पण के पीछे बन रहा है। अगर माइनस में रहता तब अवतल दर्पण के इधर बनता, इधर जो बनता तो कब बनता, जब माइनस में रहता भी तब। अगर प्लस में भी है तो भी की कह रहा है कि हम दर्पण के पीछे बन रहे हैं। अब दर्पण के पीछे बनेगा तो आप ही बात बताइए कि दर्पण के पीछे बना है तो इधर वास्तविक लाइन मिलता है कि काल्पनिक मिलता है, तो काल्पनिक। तो ये बीस सेंटीमीटर दूरी पर जो हमको मिला है वो कौन सी मिला है, काल्पनिक image जो होता है वो हमें प्राप्त यहाँ पे हुआ है। अब जब इसके बारे में हम बात करते हैं तो हमें कौन चीज़ मिल चुका है, काल्पनिक image मिला है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यानी प्रतिबिंब का स्थान जो है वो दर्पण के पीछे में है। प्राकृतिक के बारे में बात करें तो ये image जो है वो उससे बड़ा है। अब देखिए, अब प्राकृतिक के बारे में बात करता तो मैग्निफिकेशन के बारे में बात करता तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है माइनस भी अपॉन you या तो एच डैश अपॉन एच होता है। भी जो होता है वो आपका image का दूरी होता है, यू जो होता है ऑब्जेक्ट का दूरी होता है।
एच डैश का बात करें तो image की हाइट होती है, image की हाइट होती है। ये एच का बात करें तो ऑब्जेक्ट की हाइट होती है। जब यहाँ पर हम बात करते हैं तो हमको क्या मिलता है, हमको मिलता है कि हमको ये भी चीज़ दिया हुआ है, ये भी चीज़ दिया हुआ है। एम अगर निकालेंगे तो हमको क्या देखना है, भी जो है यहाँ पे क्या है, निकला प्लस बीस निकला है, तो यहाँ पे भी को क्या रखेंगे, प्लस बीस रखेंगे। यू को हम कितना रखेंगे तो माइनस दस रखेंगे, क्या कि यू जो होता है वो दर्पण के इस साइड में है। तो अब ये ये कटेगा, आप इसको काटिए, आपको क्या मिलेगा, दो आंसर मिलेगा, यानी आपको मैग्निफिकेशन कितना मिला है, दो मिला है। मैग्निफिकेशन दो मिला है, इट मीन्स क्या कह रहा है कि ऑब्जेक्ट के हाइट से दोगुनी हाइट होगी किसकी, image की हाइट की, सॉरी image की दूरी की, यानी ऑब्जेक्ट की दूरी से दोगुनी होगी आपकी किसकी, मैग्निफिकेशन जो होगा वो इसका होगा। इस तरह से आप इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, हमारे पास एक और क्वेश्चन है। अब की बार जो क्वेश्चन दिया गया है वो क्या बोला गया है कि दो सेंटीमीटर ऊंची एक वस्तु अवतल दर्पण से 10 सेंटीमीटर की दूरी पे रखी गई है। सवाल को जब पढ़ते हैं तो सवाल हमें सब कुछ बता देता है। तुम लोग को भी ये याद रखना होगा कि सवाल पढ़ने के बाद सवाल का औकात क्या है ये जानना सबसे ज़रूरी है। फिर क्या बोला गया कि उसका उल्टा तथा वास्तविक प्रतिबिंब अवतल दर्पण से 20 सेंटीमीटर की दूरी पे बनता है। सबसे पहले हम एक दर्पण खींचे, दर्पण खींचे तो हमारे दिमाग में आ चुका है कि ये क्या करने वाला है। तो दो सेंटीमीटर ऊंची पर एक वस्तु रखा गया, मान लिया कि यहाँ पे दो सेंटीमीटर ऊंची पर एक हम क्या रख दिए, वस्तु को रख दिए। अवतल दर्पण है, इसमें 10 सेंटीमीटर पर और 2 सेंटीमीटर ऊंची एक वस्तु को 10 सेंटीमीटर, यानी ये जिस जगह पे रखा गया है वहाँ का दर्पण से दूरी कितना है, 10 सेंटीमीटर, कोई बात नहीं। ये इसका उल्टा तथा वास्तविक प्रतिबिंब उल्टा बनता है, यानी किधर बनता है, ये प्रधान अक्ष के नीचे इधर बन रहा है हमारा कौन चीज, तो प्रतिबिंब बना, वास्तविक बना का कि किरण यहाँ पे जाने के बाद, आपतित किरण जाने के बाद, ये टकराने के बाद, मिरर से दर्पण से टकराने के बाद वो कहीं ना कहीं इस साइड में, दर्पण के पीछे साइड में आएगा। तो अवतल दर्पण से प्रतिबिंब अवतल दर्पण से 20 सेंटीमीटर दूरी पे, यानी इधर जाके कहीं ना कहीं ये जो मेरा image बन रहा है वो इस जगह पे 20 सेंटीमीटर पे, इसके दुगुने जगह पे बन रहा है, मीटर पे बन रहा है। अब बोला है कि अवतल दर्पण का फोकस दूरी तथा आवर्तन, सबसे आसान सवाल है, इसमें कुछ भी आपको करने की जरूरत नहीं है, वन अपॉन एफ। अच्छा एक और बात, सबसे बड़ी बात कि 10 सेंटीमीटर पे आपका कौन सी है ऑब्जेक्ट रखा हुआ, 20 सेंटीमीटर पे इसके दुगुने जगह पे बनना। एगो बात देखिए, one upon F equal to one upon V plus one upon U की है, वन अपॉन एफ हमें निकालना है, वन अपॉन we देल है माइनस बीस, यू जो देल है वो कितना देल है माइनस दस देल है, क्योंकि दोनों पीछे में, और ट्रिक हम बता चुके हैं पहले ही वीडियो में। वन अपॉन एफ निकाले, इसका आपका कितना हो गया दो सौ हो गया। अगर इसका कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा माइनस दस हो जाएगा। अगर इसका भी करेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा माइनस बीस हो जाएगा। ओवरऑल कितना हो गया आपका माइनस तीस बटे दो सौ हो गया, माइनस तीस बटे दो सौ यहाँ पे होगा। इसको हम काटते हैं तो हमारे पास कितना आता है, आ, अगर बात यहाँ पे काटते हैं तो आता है आपका कितना, छत्र के अठारह दो बीस सत्या इक्कीस इतना। तो इसका कहने का मतलब है कि फोकस आपका यहाँ पर है, फोकस आपका अगर यहाँ पर है यानी दस से पहले है तो यानी छः पॉइंट कुछ कुछ सेंटीमीटर पे ये है, छः पॉइंट दो सेंटीमीटर पे है। अब मान लीजिए इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर हमको कितना हो जाएगा, छः दूना बारह पॉइंट चार, बारह पॉइंट चार हमें क्या होगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया और फोकस जो हो गया वो छः पॉइंट दो हो गया। तो इस कंडीशन में देखिए हम चेक कर लेते हैं, चेक क्या कर लेते हैं कि इसका फोकस का आपका कौन सी दुगुना होता है सेंटर ऑफ कर्वेचर, यानी ऑब्जेक्ट को रखा गया कहाँ पे, सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में। सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में आपको ऑब्जेक्ट रखा गया तो आपका image जो बन रहा है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से कहाँ बन रहा है, पीछे बन रहा है। अब बनना भी जायज़ है, हम ये चीज़ रूल के हिसाब से जानते हैं, केस के हिसाब से भी इस चीज़ को हम जानते हैं बखूबी। अब जब देखिए इसके अंदर बाद इसमें बात करते हैं तो बात करने वाली बात क्या है कि आवर्धन पूछा है। आवर्धन के बारे में जब हम बात करते हैं, मैग्निफिकेशन के बारे में बात करते हैं, तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला मेरा क्या होता है, एम इक्वल टू वही V upon minus V upon minus U होता है, माइनस वी अपॉन यू होता है, माइनस वी अपॉन यू आपका होता है। तो एम जब हम निकालते हैं तो माइनस तो साइन का है, वी मेरा कितना माइनस बीस सेंटीमीटर, यू मेरा कितना है तो अगर बात करें तो माइनस दस सेंटीमीटर है, क्योंकि यू और वी दोनों निगेटिव होगा। तो अब इस दौरान ये कट गया, इसका देखेंगे तो माइनस दो, यानी एम इक्वल टू माइनस दो, यानी फिर वही कि ऑब्जेक्ट का दुगुना होगा आपका कौन सी दूरी image का, ऑब्जेक्ट का दुगुना दस है तो ये बीस पे बना, माइनस है तो माइनस का मतलब क्या है, उल्टा है, ये बन किधर रहा उल्टा, यानी इधर से अगर मेरा आपतित किरण जाएगा ना तो इसका image जो बनेगा वो यहाँ पे बनेगा। तो इस लेके देखो हम इसमें डिस्कस किए कि आपका क्वेश्चन को किस प्रकार से ट्रायल करना है, किस प्रकार से हिट करना है। तो हम आशा करते हैं कि वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद होगा। तब तक के लिए धन्यवाद।